Hello guys, welcome back to my channel. सबसे पहले आप इससे मिलिए, ये हमारे घर का नन्हा सा मेहमान। ये एक्चुअली गिर गया था नाली पे, तो इसको हम लोग वहाँ से उठा के लाए हैं। उसके बाद इसको बढ़िया से शैम्पू किया है और ये देखिए कितना खिला खिला सा लग रहा है। और अभी ये उड़ नहीं पाता है तो इसको हम लोग ने रखा हुआ है इसी तरीके से। इसकी माँ आती है और इसको खाना वाना खिला के ले जाती है। अब इसको मैं अपनी जगह पे बिठा देती हूँ, फिर आपको बताती हूँ कि आज हम लोग क्या क्राफ्ट बनाने जा रहे हैं। बैठ जाओ बेटा, नहीं बैठ पा रहे हो? बैठ गया। ये देखिए अब ये बैठ गया। हम आपको ले चलते हैं अपनी छत पे, जहाँ पे यूजुअली हम लोग वेस्ट मटेरियल रखते हैं, क्राफ्ट्स बनाने से रिलेटेड जो भी होता है उस तरीके का मटेरियल हम लोग छत पे ही रखते हैं। और आज इतनी धूप हो रखी है छत पे, लेकिन क्या करें, सामान तो यहीं रखा रहता है। ये देखिए मेरे छोटे छोटे से प्लांट्स हैं जो कि मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अभी भी छोटे छोटे टमाटर इसमें लगा के रखे हैं भैया ने। और आज क्या मिलेगा क्राफ्ट के लिए, चलिए देखते हैं। ये देखिए, ये इस तरह के कुछ सूखे प्लांट्स हैं जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे। इस तरह के प्लांट्स हैं जिनको हम ले चलेंगे नीचे क्राफ्ट्स बनाने के लिए रूम पे। चलिए फिर उसको तोड़ लेते हैं और इससे कुछ बढ़िया सा बनाते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। चलिए हमने तोड़ लिया है इसको और लेके चलते हैं। ये देखिए सारे हमने कुछ इस तरीके के तोड़ लिए हैं। अब हम इसको लेके नीचे जा रहे हैं। आप वीडियो के एंड तक बिल्कुल बने रहिए देखने के लिए हम इससे क्या बनाने जा रहे हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। बिल्कुल इस रिंग के साइज़ का देख लीजिए, हमने रिंग लिया है, स्टील का है ये। इसके बाद हम जूट रोप लेंगे और उसको फेविकोल लगाने के बाद इस तरीके से थोड़ा लपेट लेंगे। दो तीन रोल लपेटने के बाद हमको इसको सामने सामने से इस तरीके से बुनना है, या आप कह सकते हैं इस तरीके से आपको लपेटना है, बिल्कुल सीधा सीधा सा सामने सामने से बिल्कुल ईजिली ये हो जाएगा। ये देखिए, और पूरा रिंग हमें नहीं बुनना है, हमें आधा ही लपेट कर तैयार करना है। ये देखिए हमने आधा लपेट कर तैयार कर लिया और लास्ट में हमने फेविकोल लगा दिया। और उसके बाद आप नॉट भी लगा सकते हैं। गांठ लगाने के बाद देखिए कुछ तरह का हमारा रिंग बन के तैयार हो जाएगा। उसके बाद देखिए मैंने कुछ लेटर्स लिख के रखे हैं, ये थोड़े थिक पेज पे लिख के रखे हैं, आप दफ्ती या कार्डबोर्ड का भी यूज़ कर सकते हैं। इस तरीके से लिखने के बाद हम इसको कट कर लेंगे, कैंची से बहुत ईजिली ये कट हो जाएगा। और उसके बाद मैं सारे लेटर्स को इसी तरीके से कट कर लूँगी। कट करने के बाद हम इस पर देखिए सारे लेटर्स हमारे कट हो गए हैं। अब हम इसको कलर करेंगे। कलर करने के लिए मैंने गोल्डन कलर लिया है, आप चाहें तो आप इसको ग्लिटर शीट पे भी कट कर सकते हैं, तो आपको कलर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमारे पास नहीं था तो हमने इस तरीके से कलर करके बना लिए हैं अपने लेटर्स। तब तक हम इसको सूखने के लिए रखते हैं और वापस से अपनी रिंग पे आ जाते हैं। अब देखिए हम इसको हैंग करेंगे दीवार पे, तो उसके लिए हमने वुडन बीड्स लिया है जो कि मुझे पुराने पर्स से मिल गई थी, और जूट रोप को इस तरीके से हमने लपेट करके लगा लिया है जिससे हम इसको हैंग बना सके। ये देखिए हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसके बाद हमारे लेटर्स भी सूख चुके हैं पेंट से।
तो हम इसको धीरे धीरे ग्लू की हेल्प से चिपका लेंगे बिल्कुल अपनी रिंग पर इस तरीके से। और देखिए आपको अभी से इसका लुक समझ में आने लगा होगा कि कितना क्लासी लग रहा है। और इसके बाद मैं इसको डेकोर करके आपको दिखाऊंगी इसका फाइनल लुक। ये देखिए हमने इसमें प्लांट ऐड कर दिए हैं जो हमने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। और देखिए मेरे बिल्कुल सूखे प्लांट ऐसे ही पड़े हुए थे और मैंने देखिए इसको डेकोर कर दिया तो कितने अच्छे लग रहे हैं। आप भी इस तरीके के प्लांट को बिल्कुल यूज कर सकते हैं। उसको फेंकने से पहले हमारा वीडियो जरूर देखिए और हमारे साथ बढ़िया ईजी ईजी और सस्ते सस्ते क्राफ्ट से अपना घर सजा सकते हैं। और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ढेर सारा कॉमेंट और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ जरूर शेयर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके और आप हमारे वीडियो जल्दी से जल्दी देख सके। Thank you so much for watching my video.